Good morning to all of you. आज हम जानेंगे कि जन्म से लेके पाँच वर्ष तक के बच्चों का मौत सबसे ज़्यादा क्यों होता है। यहाँ क्वेश्चन है why why childrens below the five year are dying all over the world. तो यहाँ पे इस डाटा को आप देख सकते हैं, जैसा कि यहाँ दिख रहा है, ये डब्ल्यू एच ओ यूनिसेफ के द्वारा 2018 में निकाली गई एक रिपोर्ट के अनुसार है, जिसमें आप देख सकते हैं कि किस तरह से जन्म से लेके पाँच वर्ष तक के बच्चे का मौत किन किन कारणों से होता है। तो यहाँ जिसका सबसे ज़्यादा परसेंटेज क्या है, pre term birth complication, means जन्म से पहले ही गर्भ में ही इतने कॉम्प्लिकेशंस हो जाते हैं कि उस समय बच्चे का मौत हो जाता है। जन्म के बाद भी होता है, जन्म के वक्त भी होता है, माँ मर जाती हैं साथ में बच्चा को जन्म देने वक्त, और साथ साथ बच्चा भी मर जाता है। सेप्सिस है, मेनिंजाइटिस है, निमोनिया है, तीन परसेंट बच्चे निमोनिया के कारण मरते हैं। वहीं टेटनस से एक परसेंट बच्चा मरता है, नियोनेटल से पाँच परसेंट, नियोनेटल कॉम्प्लिकेशंस के वजह से भी मरते हैं बच्चे, इंजरी के वजह से छः परसेंट बच्चे मरते हैं। वहीं निमोनिया से कब इन्फेक्शन होने के बाद कब मरते हैं, तेरह परसेंट बच्चे मरते हैं। वहीं मलेरिया से पाँच परसेंट, डायरिया से आठ परसेंट, एड्स देख रहे हैं, एड्स से भी बच्चे मर रहे हैं, पाँच साल से छोटे बच्चे एड्स के कारण भी बच से मर रहे हैं, जो कि जैसा कि हम सभी जानते हैं माँ से बच्चे में एड्स गर्भ के दौरान ट्रांसमिट होता है। तो वैसे एक परसेंट भी बच्चे हैं जो एड्स के वजह से मरते हैं below the age of five year. तो ये चार्ट से हम ये जान लिए कि पाँच साल से छोटे बच्चे के मरने की वजह क्या-क्या हो सकती है। ये रिपोर्ट 2018 में डब्ल्यू एच ओ और यूनिसेफ ने प्रकाशित की थी। Thank you for the today.